Welcome back again my YouTube channel Sandeep Kumar hairstylist. आज फिर एक नए hairstyle के वीडियो के साथ आपके सामने है। जैसा कि आप थंबनेल देख ही चुके होंगे कि आज हम हल्दी लुक पे एक hairstyle क्रिएट कर रहे हैं और कैसे हम लेस के साथ फ्रंट पे वेरिएशन देंगे, इसी के बारे में आज वीडियो देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं बिना देरी किए आज का वीडियो।
सबसे पहले बीच में हम सेंट्रल प्रोफाइल पार्टिंग लेंगे, then इसके बाद हम रेडियल पार्टिंग लेंगे जिसको ईयर टू ईयर पार्टिंग बोलते हैं। ये हम हेयर का पहले से ऑलरेडी प्रिपरेशन कर दिए हैं। आफ्टर प्रिपरेशन के बाद ही ये hairstyle क्रिएट कीजिएगा जिसमें फिनिशिंग के साथ hairstyle बनता है। फ्रंट में जो हमने लिया है वो 4 फिंगर का गैप लिया है। ओके, अपने नीड के अकॉर्डिंग अगर क्लाइंट को बिग पफ चाहिए तो आप ज़्यादा सेक्शन ले सकते हैं पीछे तक, या 5 या 6 फिंगर का गैप ले सकते हैं। हम ईयर टू ईयर पार्टिंग निकालें 4 फिंगर गैप पे। Then अब हम पीछे एक सेक्शन लेंगे, यहाँ पे एक स्मॉल पफ क्रिएट करने हैं विद लाइंस के साथ। तो हमने एक सी टाइप्स ऑफ सेक्शन निकाला है। Then C types of section में छोटे छोटे सेक्शन लेके क्या करना है, इस पर बैक कॉमिंग हमको रूट पे करना है। इसका जो एंगल होगा वो आगे के तरफ, हेयर को फ्रंट आगे के तरफ ले जाना है। Then back combing के बाद ये 5 नंबर का होल्डिंग स्प्रे हम यूज कर रहे हैं जिससे हमारा जो बैक कॉमिंग हो वो स्टिकी हो जाए। होल्डिंग स्प्रे का लिंक भी हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप इससे जाकर परचेज कर सकते हैं। अब ये पफ क्रिएट करने के बाद जो फ्रंट वाले, जितने भी फ्रंट वाले में जो हेयर है, इसमें हमको लाइट बैक कॉम करना है रूट पे, ताकि अच्छे से क्या हो, ऊपर विजुअल लाइन जो हम क्रिएट करें वो ज़्यादा अच्छे से विजुअल हो। फैन then सबको अच्छे से कॉम करेंगे। फिर कॉम करने के बाद इस पर एक लाइंस क्रिएट करेंगे, पूरे पफ पे अच्छे से लाइन क्रिएट करेंगे। लाइन क्रिएट करने के बाद इसको पीछे पीछे ग्रिप नहीं मिलता है तो आप बॉब पिन के मदद से इस पर लॉक कर देंगे। लाइन जो हम क्रिएट कर रहे हैं, कमर्शियल लाइन भी दे सकते हैं इस पर, या ऑन कमर्शियल दे सकते हैं, या बिग लाइंस क्रिएट कर सकते हैं। ओके, then इसको बॉब पिन के मदद से पीछे ही जो जहाँ से हमने सेक्शन लिया था पफ के लिए, बस वहीं पे हम क्या कर रहे हैं, लॉक कर रहे हैं। दो बॉब पिन को दो अदर साइड, दोनों साइड से लॉक कर देंगे। Then holding spray कर देते हैं ताकि वो स्टिकी हो जाए। Then अब ये है लेस, इसको हम हेयर के जो बीच पार्टीशन किए हैं इसके दोनों पार्टीशन में अलग अलग लॉक करेंगे। और फर्स्ट पार्टीशन में हम एक डायगोनल सेक्शन लिए हैं, उसके बाद उसको 3 सेक्शन में डिवाइड किए हैं। Then आपको ध्यान रखना है पहला वाला सेक्शन हम छोड़ दिए थे, then वो 2 सेक्शन को अच्छे से टर्न करना है। फिर ये जो हम लेस रख रहे हैं, ये फ्रंट वाले, जो अभी फ्रंट वाला हमने एक लाइन छोड़ा था ब्रेड्स के लिए, उसके ऊपर से वो लाइन क्रॉस करेगी। ओके, हम इस पे जो ब्रेड्स क्रिएट करेंगे वो उल्टा ब्रेड क्रिएट करेंगे। जनरली हम जो सीधा ब्रेड क्रिएट करते हैं, इसमें जस्ट उसका उल्टा ब्रेड क्रिएट करना है, पर ध्यान रखना है कि ये जो भी फ्रंट वाला सेक्शन आके जहाँ से टर्न हो रहा है जस्ट उसी के ऊपर से वो लेस जाएगा। अभी लेस आप लोग को टर्न करके दिखा रहे हैं, जैसे ये फ्रंट वाले के बाद से ये लेस गया और then जो अंदर वाला सेक्शन था उसी में टर्न हो गया, उसी में वो क्या हो गया, घूम गया। फिर फ्रंट वाले सेक्शन और जो सेक्शन बचा था उसको लेके फ्रंट से ही then इसको अच्छे से टर्न कर रहे हैं। आप लोग ये लेस को ध्यान रखना है कि जो भी फ्रंट वाला पार्ट से आके जैसे ही टर्न होगा और पीछे वाला वही पीछे वाला पार्ट आएगा तो उसी में मर्ज हो जाएगा। ये ध्यान देना है आप लोग को कि हमको यहाँ थंब में जो लेस बना के रखे हैं रोक के, उसको हम बीच में डाल रहे हैं। Then जो पीछे से सेक्शन आ रहा है उसमें एक राउंड टर्न करके ऊपर से लेस निकाल के फिर उसको थंब में पकड़ लें। फिर इस पे फ्रंट पे सेक्शन लेके हम इसको वापस से फिर से ब्रेड क्रिएट कर रहे हैं। ऐसे ब्रेड क्रिएट, ये तो हम फ्रंट से लेके क्रिएट कर रहे हैं, अदरवाइज आपको फ्रंट से लेके नहीं क्रिएट करना होगा तो आप लोग ऐसे जनरली ब्रेड्स बना सकते हैं। जनरली मतलब 3 सेक्शन को लेके बीच वाले सेक्शन में हमको लेस लेके आना है और पीछे वाले उसके सेक्शन को क्या करना है, हमको लेके आना है, वहीं पे टर्न कर देना है। ध्यान रहे कि बस जो पीछे वाला सेक्शन घूमेगा उसी पे वो एक राउंड नीचे से घूम जाएगा लेस हमारा। ऐसे लेस क्रिएट करते हुए इसको पीछे तक जाना है। Then अभी लेस लॉक करने से पहले जो भी यहाँ पे पुलिंग है, पीछे के जो भी सेक्शन दिख रहा है उस सबको क्या करना है, अच्छे से पुल कर देना है ताकि जो भी ये टर्न हुआ, ये देखिए लेस हमने वहाँ लगाया है जो फ्रंट से आके बैक के तरफ टर्न हो जा रहा है। सेम डिज़ाइन अदर साइड भी क्रिएट करना है आपको। ये ब्रेड्स बनाने के बाद पीछे आपने जहाँ पे लॉक किया है वहीं पे हमको सेक्शन को लॉक कर देना है। बॉब पिन के मदद से लॉक कर सकते हैं, पुल करते हुए गए, बॉब पिन के मदद से हम लॉक करेंगे इसको। Then other side भी, लेफ्ट साइड भी हम सेम वही प्रोसेस फॉलो करेंगे।
अदर साइड भी हमने एक लिया है हॉरिजॉन्टल सेक्शन, इसमें तीन पार्ट में डिवाइड किए जैसा कि हम नॉर्मल ब्रेड्स बनाते हैं। पीछे वाले दो सेक्शन को हम दो पार्ट में डिवाइड कर दिए, फिर हम फिंगर में जो लेस को रखे हैं वो बीच में, फिर जो साइड वाले पार्ट है उसको अंदर की तरफ टर्न करके फिर उसी में हम लेस को टर्न कर दे रहे हैं। अगर आपको ज़्यादा जल्दी हो गई है वीडियो तो आप लोग हमें कमेंट करके बताइएगा स्लो करके, या फिर आप वीडियो को स्लो करके देख सकते हैं। ओके, प्रैक्टिस बहुत नीड है, आप लोग जितने अच्छे से प्रैक्टिस कीजिएगा, जितना टाइम दीजिएगा उतना जल्दी एक बार आप पैटर्न पकड़ लीजिएगा तो फिर आपको ऑटोमेटिक सब कुछ समझ में आएगा। बस जब तक आप लोग पैटर्न को पकड़ नहीं रहे हैं तब तक थोड़ा सा कंफ्यूजन होगा, then आप लोग कर सकते हैं। आप फ्रंट ब्रेड, पीछे वाला ब्रेड, ये सारे ब्रेड्स क्रिएट करते रहिएगा। बैक ब्रेड जैसे बनता है ना, बैक ब्रेड से थोड़ा सा डिफरेंस है। ओके, थोड़ा सा डिफरेंस में बैक ब्रेड से आपको बनाना है। ओके, ये हमने टर्न किया, जैसा कि हमने वो तीन सेक्शन लिए थे फ्रंट से, फ्रंट वाले सेक्शन को अंदर, फिर पीछे वाले सेक्शन जैसे ही आएगा बस वही नीचे की तरफ से टर्न हो जा रहा है। आप लोग देख रहे हैं कैसे इजी तरीके से पीछे की तरफ टर्न हो गया। Then अब यहाँ फ्रंट का सेक्शन ख़त्म हो गया तो हम उसको जनरली अपोजिट ब्रेड्स जो क्रिएट करते हैं वही क्रिएट करेंगे। Then उसके बाद पुल करेंगे। पुल करने के बाद सेम जैसा वैसे पीछे लॉक किए थे वैसे लॉक करेंगे। वो लॉक करने के बाद हम क्या करेंगे, पीछे जो भी सेक्शन बचा होगा उसमें भी यही ब्रेड्स क्रिएट करेंगे बीच वाले पार्टीशन में। या आप किसी भी हल्दी लुक पे, संगीत पे, ये सब चीज़ में आप ये लुक क्रिएट कर सकते हैं। और कोई क्लाइंट गाउन पहनी है उसमें भी क्रिएट कर सकते हैं, बहुत ही सुंदर विजुअल होगा। ओके, then अब पीछे के जो सेक्शन बचे हैं इसमें भी तीन पार्ट में डिवाइड कर रहे हैं और दो पार्ट के बीचों बीच ये लेस को रख रहे हैं हम, और लेस को रखते हुए इसमें मर्ज करेंगे। सेम प्रोसेस में पीछे तक बनाना है। Then बाकी जो सेक्शन बचा हुआ है अदर साइड, इस साइड, इसमें हमको क्या करना है, सबका कर्ल्स करना है। ओके, पूरे एंगल को आउटवर्ड इनवर्ड दोनों कर्ल्स कर सकते हैं। अगर एक्स्ट्रा बाउंस चाहिए आपको तो आप आउटवर्ड कर सकते हैं, इनवर्ड कर सकते हैं। अगर आप लोग सॉफ्ट बाउंस चाहिए तो आप इनवर्ट कर सकते हैं। इसके अलावा इस पर आप क्लासिक कर्ल्स भी क्रिएट कर सकते हैं अकॉर्डिंग नीड। आप वेव्स भी क्रिएट कर सकते हैं, हॉलीवुड वेव्स भी आप इस पर दे सकते हैं। आपके अकॉर्डिंग जो रेस्ट हेयर छूटा है उस पर कुछ भी कर सकते हैं। बीच में आप जो दिख रहा है पिंस उसको छिपाने के लिए हम लोग एसेसरीज भी, मल्टीपल एसेसरीज भी आती है, बटरफ्लाई, लाइक्स, ये सब कुछ भी यूज कर सकते हैं।
तो फ्रेंड्स, कैसी लगी मेरी वीडियो? अगर अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। ऐसे ही वीडियो के साथ आते रहेंगे। काफ़ी दिनों बाद ये मेरी वीडियो आई है। I hope कि सबको अच्छा लगा होगा ये वीडियो, ये छोटी टेक्निक। ऐसे ही छोटी छोटी टेक्निक आप लोग को देखना है तो मेरा insta profile Sandeep hair and makeup artist के नाम से है, आप लोग जाके देख सकते हैं, उसको फॉलो कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। ये सारे को हम कर्ल्स कर रहे हैं, आउटवर्ड ही कर्ल्स कर रहे हैं। ऐसे पूरे सेक्शन को आउटवर्ड्स कर्ल्स कर देना है आप लोग को, वन साइड दो साइड्स दोनों में। ये तीन सेक्शन हम डिवाइड किए, बिग बिग ही कर्ल्स किए हैं। आप लोग इसमें छोटे छोटे भी कर्ल्स कर सकते हैं सेक्शन निकाल के। ये हमने बिग बिग सेक्शन निकाल के कर्ल्स किया हुआ है।
इसका अगर शॉर्ट ट्यूटोरियल्स आपको देखना है तो हमारे इंस्टा पे मिल जाएगा, और इसका रियल पे भी वीडियो देखना है तो ये हमारे इंस्टा प्रोफाइल पे मिल जाएगा। आप लोग जाके ज़रूर देखेंगे। मेरा इंस्टा प्रोफाइल है Sandeep hair and makeup artist. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।